एवरीवन, सभी प्यारे स्टूडेंट्स का वार्म वेलकम करता हूँ Yet Editorial क्लास में। मेरा नाम है अमन बहल। आज की क्लास इकोनॉमी और साइंस दोनों का मिक्सचर है। साइंस कम है, इकोनॉमी ज़्यादा है। इस क्लास में देखेंगे कि भारतीय कंपनियां, Indian firms R and D में यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कितना खर्च करती हैं, नया प्रोडक्ट्स बनाने के लिए कितना पैसा इन्वेस्ट करती हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, शुरू करना है इसको अपने को अपने क्विज के साथ में। ऊपर पैराजम्बल है, बीच में comprehension है, बाद लास्ट में वोकैब और ग्रामर। सारी स्ट्रक्चर आपको पता है ना अपने क्विज की। क्विज को क्लास के अंत में ट्राई देंगे, देखें 10 में से 10, 9 में से 9 अपने को मार्क्स मिलने चाहिए। पूरे मन से क्लास को लेना, हर कॉन्सेप्ट आपको डिटेल में बेसिक से सिखाएंगे। चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को, आइए कुछ नया सीखते हैं। ऑलराइट, कह रहे हैं जी the R&D Roulette. देखिए रूलेट क्या होता है, आप अगर कभी कसीनो गए हो या नहीं भी गए हो तो आपने फिल्मों में ज़रूर देखा होगा, इस तरह से एक गोल चक्कर सा होता है कसीनो में, गैम्बलिंग हाउसेज में, जहाँ जुआ खेला जाता है। और आपने अपना नंबर जो है इसमें से चूज़ कर लिया और फिर ये घू-, चक्रा घूमेगा, ये गोटी जो है उछलेगी, अगर आपके नंबर पे आ गई तो आपको पैसे मिल जाएंगे, नहीं तो आप पैसे हार जाएंगे। एकदम जुए का गेम है, है ना। तो इस चक्रे को, इस जो आप देख रहे हो ना, इस बोर्ड को आप अंग्रेजी में बोलते हैं रूलेट, ठीक है। और R&D का मतलब क्या होता है? Research and development. अगर आप एक स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी है तो ऐसा नहीं है आपने एक फ़ोन बना दिया और फिर 50 साल तक वही फ़ोन बेचे जा रहे हो। आपको उसमें नई रिसर्च करके उसको और अपग्रेड करना होगा, और रिसर्च करने के लिए, डेवलपमेंट के लिए आपको थोड़ा पैसा भी अलग से रखना होगा, खर्च करना होगा। तो ये जब आप अपने प्रोडक्ट को अपग्रेड करने के लिए पैसा लगाते हो, अलग से खर्च करते हो, उसको अंग्रेजी में बोलते हैं R&D। कह रहे जी जो R&D का काम है वो एक रूलेट के जैसा है, वो एक जुए के जैसा है। हो सकता है आपने बहुत पैसा लगाया R&D में, लेकिन फिर भी आप कोई अच्छा प्रोडक्ट नहीं बना पाए, हो सकता है ना ऐसा। और अगर पैसा नहीं लगाया तब तो प्रोडक्ट बनेगा ही नहीं बिल्कुल भी। तो R&D के अंदर पैसा लगाना कोई जिम्मेदारी या कोई गारंटी की बात नहीं है कि कुछ आप उससे नया निकाल पाएंगे। मेरे ख्याल से टाइटल का मीनिंग आपको समझ में आ गया होगा, the R&D Roulette. कह रहा है जी the government must ensure that firms do not use their dominant positions to stifle competition. कह रहे हैं जो हमारी सरकार है, द गवर्नमेंट है, द का टी छोटा हो गया कॉपी पेस्ट में, टी को आप बड़ा रखेंगे यहाँ पे, है ना।
कह रहा है जो भारत की सरकार है, ऑफकोर्स हमारी गवर्नमेंट की बात कर रहा है, कह रहा है उसको इंश्योर करना पड़ेगा, इस चीज़ को पक्का करना पड़ेगा, सुनिश्चित करना पड़ेगा कि फर्म्स जो हैं या कंपनियां जो हैं बड़ी-बड़ी, वो यूज़ नहीं करती हैं अपनी डोमिनेंट या प्रभावशाली पोजीशन को या ओहदे को। और क्यों? स्टिफल करने के लिए, गला घोटने के लिए, चुप कराने के लिए कंपटीशन को। तो देश के जो बड़ी कंपनियां हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है, टाटाज हैं, बिरलाज हैं, डालमियाज हैं, ये जो बड़े-बड़े अडानीज हैं, सरकार को इंश्योर करना होगा कि ये बड़ी कंपनियां R&D में पैसा लगाएं, ना कि इस चीज़ में अपना वक्त और पैसा जाया करें कि वो कैसे डोमिनेट रहेंगी, कैसे सेक्टर को डोमिनेट करेंगी। क्योंकि ये कंपनियां क्या करती हैं, जब बड़ी हो जाती हैं तब नया प्रोडक्ट डेवलप करने पे पैसा नहीं खर्च करती, बल्कि सारा ध्यान इस चीज़ पर लगाती हैं कि कंपटीशन को कैसे ख़त्म कर दिया जाए, मार दिया जाए। तो सरकार को इंश्योर करना है इस काम में, गलत काम में ये कंपनियां इन्वॉल्व ना हो। समझ पा रहे होंगे मोटा मोटा, है ना, क्या कहना चाह रहा है ये। गवर्नमेंट की वर्ब है मस्ट इंश्योर, फर्म्स की वर्ब है डू नॉट यूज। ठीक है, डोमिनेंट यानी जो प्रभावशाली हो, डोमिनेटिंग हो। जैसे ही जियो बाजार में आया, रिलायंस जियो, सबसे पहले उसने क्या कोशिश की? उसने पहली कोशिश ये की कि कैसे भी करके वोडाफोन आइडिया और एयरटेल का धंधा बंद कर दूं। फ्री में इंटरनेट, फ्री में कॉलिंग। वोडाफोन आइडिया आज की डेट में बंद होने की कगार में है, आज बंद हुआ या कल, कल बंद हुआ, और कैसे तैसे एयरटेल संभला हुआ है। तो जब भी बड़ी कंपनियां बाज़ारों में आती हैं वो कुछ नया प्रोडक्ट डेवलप करने पे ध्यान नहीं देती हैं भारत में। उनका एक ही ध्यान होता है कि कैसे मेरा कंपटीशन है उसको बैंकरप्ट कर दूं। स्टिफल करना, किसी चीज़ का गला घोटना, रिस्ट्रेन करना, है ना, उसकी आवाज़ को दबाना। चलिए, बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, शुरू करेंगे इसको अपने जो है वोकैब के साथ में। चार पांच वर्ड्स हैं, शुरू में एक साथ देख लो ताकि स्मूथली इसको पढ़ सको। क्लास इंटरेस्टिंग लगती है तो ज़रूर से एक लाइक देना। आपका ये फ्री ऑफ कॉस्ट तरीका है, जरिया है इस चैनल को सपोर्ट करने का, आपके likes and shares. Structured way में अपने एग्जाम्स की तैयारी के लिए डाउनलोड करें YT App को। आपकी अपनी ऐप है, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया गया है। ऐप पे आपको प्रीमियम क्वालिटी कोर्सेज मिलते हैं जो सिर्फ नाम भर के प्रीमियम है, बहुत ही कम फीस रहती है, अफोर्डेबल कोर्स रहते हैं सभी के लिए। जैसे कि राइटिंग का कोर्स जिसमें 50 आवर्स के अंदर आप लिखना सीख सकते हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए इंग्लिश के अंदर। सारे एग्ज़ाम्स के सारे फॉर्मेट्स इस कोर्स में कवर्ड हैं। छोटा सा पॉकेट क्रैश कोर्स है और दिवाली के मौके पे कुछ एडिशनल डिस्काउंट्स चल रहे हैं, ज़रूर से जब तक ये डिस्काउंट्स हैं इनका फ़ायदा लेते रहना। 465 में आपको राइटिंग का कोर्स ऐप पे मिल जाएगा। इसी तरीके से आपको यूपीएससी का कोर्स भी मिलेगा जिसमें राइटिंग को एक स्टेप फर्दर ले जा सकते हैं आप सिविल सर्विसेज एग्जाम्स के लिए।
1325 में ये कोर्स अवेलेबल है, दिवाली वाला कूपन लगा करके इसका फ़ायदा ले सकते हैं। बैंकिंग एसएससी के कोर्स भी अवेलेबल हैं, जिसके अंदर आपको सारे क्वेश्चंस को प्रिपेयर करवाया जाता है, कैसे आप एग्जाम को हैंडल करेंगे, बैंकिंग एसएससी प्रीलिम्स मेंस दोनों को। ऑलराइट, R&D roulette शुरू करते हैं फर्स्ट वर्ड से, फ्रूगल से। जूम इन कर दूं। फ्रूगल का मतलब होता है किफ़ायती, ठीक है। देखिए एक होता है कंजूस, एक होता है किफ़ायती, दोनों में फ़र्क होता है। तो कह रहे हैं जी फ्रूगल यानी इकोनॉमिकल, किफ़ायती। The old lady had become wealthy but still was tempted to alter her frugal way of life. कह रहे जी जो ओल्ड लेडी थी, जो बूढ़ी औरत थी, वो वेल्दी हो चुकी थी, धनवान हो चुकी थी, लेकिन अभी भी वो टेम्प्टेड नहीं थी, अभी भी वो आकर्षित नहीं थी ऑल्टर करने में, बदलने में अपने किफ़ायती जीवन जीने के तरीके को या जीवन जीने के किफ़ायती तरीके को। यहाँ पे नॉट मिसिंग है, शी वॉज नॉट अटेम्प्टेड लिखना होगा मुझे, या नॉट ऐड कर लेना, ठीक है, डाल दूंगा इसमें मैं। चलिए, फ्रूगल को टाइट फिस्टेड भी बोलते हैं। फिस्ट यानी मुट्ठी, टाइट मतलब मजबूत। अगर मुट्ठी में पैसा पकड़ रखा है आपने तो किफ़ायती आदमी है आप, है ना। इसको पार्सीमोनियस या स्टिंगी भी बोलते हैं, स्टिंजी भी बोलते हैं। याद रखना स्टिंजी और पार्सीमोनियस जो है नेगेटिव वर्ड्स हैं, कंजूस आदमी के लिए यूज़ होते हैं। वो जो ऐसा मुंह से पैसा पकड़ लेता है ना कोई आदमी, दस दस पैसा, ऐसे आदमियों के लिए स्टिंजी और पार्सीमोनियस वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं। टाइट फिस्टेड होना अच्छी बात है अगर आप थोड़े से किफ़ायती हैं, सोच समझ के खर्च करते हैं। चलिए ये वर्ड आप आर्टिकल में देखेंगे। अगला वर्ड अपने पास सटायर। सटायर और आयरनी दो वर्ड्स हैं जो उपहास के लिए यूज़ होते हैं। उपहास समझते हैं ना आप। The movie is a clever satire on the advertising industry. ये जो मूवी जो है एक क्लेवर सटायर है, एक बहुत ही चतुर तरीके से किया हुआ उपहास है एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री का, विज्ञापन देने वाली इंडस्ट्री का। आयरनी को, सटायर को मॉकरी या पैरोडी भी बोलते हैं। You will see the word irony in the article today. याद रखना जब ये वर्ड आएगा तो इसको इसी तरीके से प्रोसेस करना है ना, जहां जिस सेंटेंस में वर्ड आपको दिखे। अगला वर्ड है एसेंस। देखिए किसी भी चीज़ के सार को बोलते हैं essence. Photographs are a tool to capture the essence of a situation. तस्वीरें एक जरिया होती हैं, टूल होती हैं किसी भी सिचुएशन के सार को या एसेंस को कैप्चर करने का। किसी भी सिचुएशन की तस्वीर ले लो, 10 20 30 साल बाद भी आप देखेंगे, अगर वो ठीक तस्वीर होगी तो आपको वो सिचुएशन दिमाग में, है ना, तारो ताज़ा हो जाएगी, आपके दिमाग में एकदम रिफ्रेश्ड हो जाएगी। एसेंस को क्रक्स, जिस्ट या निटी ग्रिटी भी बोलते हैं। क्रक्स नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। जैसे आपको कोई बोले यार पूरी बात का मतलब बताओ, पूरी बात का सार क्या है, तो आप बोलेंगे what is the crux of the matter. इधर उधर की बात मत करो, जो पूरी बात है वो बताओ, क्रक्स ऑफ द या एसेंस ऑफ द मैटर।
चलिए अगला वर्ड है रेलीगेट। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई दिनों बाद आया है। देखिए रेलीगेट का मतलब होता है किसी चीज़ के दर्जे को एक दर, एक दर्जा नीचे ले आना, लेवल को डाउनग्रेड कर देना, या फिर किसी को एक्सपेल कर देना, बाहर निकाल देना। या तो आपने कोई एम्प्लॉय था जो मैनेजर था, डायरेक्टर था, उसको क्लर्क बना दिया, ऐसे याद रखो उसको, उसको क्लर्क बना दिया, तो आपने क्या कर दिया, उसको रेलीगेट कर दिया। या फिर आपने उसको बाहर ही निकाल दिया कंपनी से, एक्सपेल कर दिया, तो भी आपने उसको रेलीगेट कर दिया। नेगेटिव वर्ड है, डाउनग्रेड के साथ में इसको कनेक्टेड रखना। He resigned after being relegated to a lower position in the management. उसने रिजाइन कर दिया रेलीगेट होने के बाद, डिमोट होने के बाद लोअर पोजीशन में मैनेजमेंट के अंदर, यानी उसको मैनेजमेंट में नीचे लाया गया, डिमोट किया गया, तो उसने नौकरी ही छोड़ दी, रेलीगेट हो गया वो। The team was relegated from the tournament. Team जो है बाहर निकाल दी गई टूर्नामेंट से, रेलीगेट कर दी गई मैच को लूज करने के बाद, आफ्टर लूजिंग द मैच. तो ये डाउनग्रेड वाला सिनोनिम जो है इसका, you will see in the article today, relegate. Last word है अपना केटर। केटर करना यानी केटरिंग बिजनेस की तरह किसी को सर्व करना, किसी को सेवाएं देना। Maruti Suzuki manufactures cars to cater to the needs of middle and lower middle class of India. जो मारुति सुजुकी नाम की कंपनी है वो ऐसी कारें बनाती है जो सर्व करे, केटर करे, सेवाएं दे देश की मिडिल और लोअर मिडिल क्लास को। अमीर आदमी मारुति सुजुकी गाड़ी कम ही देखेंगे आप लेगा, कोई ऐसी गाड़ी आती भी नहीं मारुति सुजुकी की, है ना, जो 10-12 लाख से ऊपर, 15 लाख से ऊपर की हो। तो मारुति सुजुकी जो है भारत के मध्यम वर्ग और मध्यम लोअर वर्ग को, निम्न वर्ग को केटर करता है। चलिए मेरे ख्याल से वर्ड अब जिंदगी भर दिमाग में रहेगा। अगर केटर को मैं एक दर्जा और ऊपर ले जाऊं तो फिर ये हो जाता है किसी को लाडला बना लेना। भाई केटर करना तो सेवाएं देना हो गया, लेकिन जब आप किसी को पैम्पर करते हैं, जैसे बच्चों को कुछ लोग लाडले नहीं बना लेते, जो मांगा वो ला के दे दिया, चॉकलेट एक मांगी थी तीन ला करके दी, तो इसको पैम्पर करना या कॉडल करना बोलते हैं। You will see the word coddle in the article today. कभी कभी पैम्पर भी देखोगे, ग्रेटिफाई भी है, ठीक है। केटर में सेवाएं दी, कॉडल पैम्पर में आपने उसको सर पे चढ़ा लिया, इतनी ज़्यादा आपने सर्विस उस आदमी को दे दी। चलिए पांच वर्ड्स हैं, डिटेल में हो गए। थोड़ा मैं टाइम इसलिए लगाता हूँ वोकैब पे, नहीं तो इसके मीनिंग्स तो सीधे भी डिक्शनरी से निकल सकते थे। आपको फीलिंग आनी चाहिए आपने क्या पढ़ा। चलिए अब एक समरी आपको दें आर्टिकल की किस बारे में लिखा हुआ है। समरी ये है कि भारत की जो कॉरपोरेट कंपनियां हैं वो R and D पे बहुत पैसा कम जो है कम खर्च करती हैं बजाय जो है विदेशी कंपनियों के। उनका सारा ध्यान भारतीय कंपनियों का ये होता है कि बाहर की कंपनियां कुछ नया खोजें और उसका डुप्लीकेट हम यहाँ बना लें। ये मैं वैसे बता रहा हूँ आपको, आर्टिकल में लिखा नहीं हुआ, थोड़ा सा और इसका मीनिंग बताना चाह रहा हूँ आर्टिकल का आपको। जैसे कोई नई दवाई है तो वो दवाई बनेगी मॉडर्ना नाम की किसी कंपनी के द्वारा, जीएस के नाम की किसी कंपनी के द्वारा, और फिर उसके अंदर भारत में सिप्ला और डाबर जो है उस दवाई को कॉपी करके उसका जेनरिक प्रोडक्ट बना रहे होंगे। तो हमारी कंपनियाँ R&D में पैसा खर्च करती ही नहीं है, इस वजह से हम कुछ नया इजाद भारत में नहीं कर पाते हैं। और हमारी कंपनियाँ करती क्या है फिर, सारा पैसा वो खर्च इस काम में करती हैं कि कंपटीशन की दुकान कैसे बंद कर दी जाए, मेरी कंपनी का फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा कैसा हो, मेरी जो कॉम्पिटिटिव कंपनी है उसके प्रोडक्ट्स बिकने कैसे कम हो जाएं। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि इन कंपनियों की इस गंदी आदत को सरकार को तोड़ना होगा ताकि कंपनियां R&D में पैसा लगाएं, देश में कुछ नया इजाद हो। ठीक है, एक दूसरे की टांग खिंचाई के अंदर कबड्डी खेलने से अच्छा है, है ना, टांग मत खींचो एक दूसरे की, आप कुछ नया इजाद करने में अपना पैसा और एनर्जी को इन्वेस्ट करो। तो चलिए, क्रिटिकल टोन है आज की, क्रिटिसाइज कर रहा है, थोड़ी सी सरकास्टिक भी आपको मिलेगी। शुरू करते हैं आर्टिकल को। कह रहा है जी, India is often urged to amp up its research and development और R&D game to boost productivity and keep pace with the global markets. कह रहा है भारत को अक्सर अर्ज किया जाता है। अर्ज करना पता है क्या होता है? आपने सुना होगा ना अर्जी, मैं अर्जी दे रहा हूँ छुट्टी की, अर्जी यानी रिक्वेस्ट दे रहा हूँ मैं, वो अर्जी हमने बना लिया है अर्ज नाम के वर्ड से अर्जी। तो अर्ज करना यानी रिक्वेस्ट करना, किसी से आप मान मनोहार करते हो, मनाते हो आप किसी को, है ना। तो भारत को भी रिक्वेस्ट की जाती है, अर्ज किया जाता है कि ये एम्प अप करे या रैंप अप करे या अपग्रेड करे अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट के गेम को, इस पूरे सिस्टम को। और क्यों? ताकि बूस्ट कर सके प्रोडक्टिविटी को और कीप पेस विद कर सके, कंधे से कंधा मिला करके चल सके। कीप पेस विद करना यानी किसी चीज़ के पेस यानी उसकी रफ्तार के साथ कदम से कदम मिला के चलना। तो कंधे से कंधा या कदम से कदम मिला के चल सके ग्लोबल मार्केट्स के साथ, दुनिया भर के बाजारों के साथ। India की वो है is often urged, इसको ऑफ्टन भी बोलते हैं और ऑफन भी बोलते हैं, दोनों प्रोनाउंसिएशन सही है इसकी। पैसिव वॉइस लगा हुआ है, भारत को पैसिव वॉइस में अर्ज किया जाता है दुनिया भर की कंपनीज या समझ गए ना, एडवाइज एडवाइजरी कंपनीज के द्वारा जो एडवाइस करती हैं। एम्प अप करना, रैंप अप करना, अपग्रेड करना, किसी चीज़ के लेवल को एक दर्जा ऊपर लाना, इंटेंसिफाई करना, इन्हांस करना। भारत इन्हांस करे अपना R&D का गेम। चलिए, कह रहे जी with R&D spending hovering around a meagre 0.7% of GDP, far behind its peers, it is significant hurdle for economic growth. कह रहे जी विद यानी साथ ही R&D की स्पेंडिंग के, R&D के ऊपर खर्चे के, होवर करने के या मंडराने के लगभग सिर्फ अराउंड अ मीगर, मीगर का मतलब होता है सिर्फ थोड़ा सा, 0.7% जीडीपी का।
तो कह रहे हैं जी हमारी जीडीपी के 0.7% पे R&D का खर्चा जो है उसके आसपास मंडराने के, है ना, मंडराना यानी उसके आसपास रहना। कह रहे इस घटना के साथ ही, कह रहा जो कि फार बिहाइंड है, बहुत पीछे है भारत के पीयर्स से, भारत के जो समकक्ष दूसरे देश हैं, पीयर्स हैं, है ना। भारत का समकक्ष आपको वियतनाम मिलेगा, कुछ हद तक चाइना मिलेगा, हालांकि बहुत आगे निकल गया है, ब्राज़ील मिलेगा। कह रहे इस चीज़ के साथ ही ना ये बड़ी सिग्निफिकेंट हर्डल है, बहुत बड़ी चुनौती है, बाधा है, रुकावट है भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। तो हमें 0.7% नहीं, हमें 5.7% होना चाहिए या 3.7% होना चाहिए जीडीपी का R&D की स्पेंडिंग में, लेकिन हम तो बहुत पीछे हैं। चलिए, मीगर का मतलब होता है ओनली, बहुत छोटी सी क्वांटिटी क्वांटिटी के लिए मीगर लिखा जाता है। होवर करना यानी मंडराना, किसी चीज़ के आसपास घूमना। हर्डल यानी रुकावट, रस्ते का रोड़ा या बाधा। कह रहे जी experts advocate for ramping this up to about 3% of the GDP. जो एक्सपर्ट्स हैं वो एडवोकेट करते हैं, इस चीज़ की पैरवी करते हैं कि रैंप अप कर दिया जाए इस चीज़ को। देखो ऊपर आया था एम्प अप, नीचे आया है रैंप अप, दोनों का मतलब एक ही है, किसी चीज़ को ऊपर लाना। तो इस चीज़ को ऊपर लिया जाए, रैंप अप किया जाए लगभग 3% तक हमारी जीडीपी के। तो ये कहते हैं 0.7 से 3% ले आओ, लगभग 4 गुना 4.5 गुना इसको कर दो। Industrialist Naushad Forbes has pointed out that Indian companies are notoriously tight-fisted when it comes to research and development. जो भारत के इंडस्ट्रियलिस्ट हैं नौशाद फोर्ब्स, वो इस बात को पॉइंट आउट भी कर चुके हैं, इशारा करके भी कह चुके हैं कि भारतीय कंपनियां जो हैं, इंडियन कंपनीज, वो नोटोरियसली टाइट फिस्टेड है। टाइट फिस्टेड होना, कंजूस होना, किफ़ायती होना, पार्सीमोनियस होना, याद है ना, स्टिंजी। और नोटोरियसली यानी बदनाम होने वाले तौर पे, नोटोरियस मैनर में, नोटोरियस यानी बदनाम। कह रहे जी भारतीय कंपनियां बदनाम तरीके से कंजूस हैं जब R&D की बात आए, कुछ नया इजाद करने के लिए खर्चा करने की बात है। खर्चा नहीं करेंगे, कुछ नया इजाद सानू की अमेरिका करेगा, यूरोप करेगा, हम तो कॉपी कर लेंगे, है ना। तो ये इनका नौशाद फोर्ब्स का कहना है। नौशाद फोर्ब्स की वर्ब है हैज़ पॉइंटेड आउट, एक बंदे का नाम है, इंडस्ट्रियलिस्ट है ये। कंपनीज की वर्ब है आर नोटोरियसली यानी in a notorious manner, in a infamous manner या बदनाम तरीके से। जब आप फेमस होते हैं, रिनॉन होते हैं, तो आप समझ गए ना, आप सब जानते हैं आपको, आप नामी आदमी हैं। जब आप इनफेमस होते हैं, नोटोरियस होते हैं, तब आप बदनाम होते हैं। टाइट फिस्टेड मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। व्हेन इट कम्स टू एक फ्रेज अंग्रेजी में, इसका मतलब होता है जब बात हो, तो जब बात हो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की, तब हम इस तरह के रहते हैं। चलिए, चैलेंजिंग फील हो रहा होगा आपको, और यही चैलेंज फील आपको वीक में कम से कम 2 बार करना चाहिए, है ना। जब तक चैलेंज के साथ में कुछ नया नहीं पढ़ोगे ना, नया सीख नहीं पाओगे। नेक्स्ट पैराग्राफ पे आते हैं।
कह रहा है जी however simply throwing more money at R and D is not a magic bullet. कह रहा है जी हालांकि खाली खाली सिंपली फेंक देना और पैसे को रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, ये अपने आप में कोई रामबाण इलाज नहीं है, मैजिक बुलेट नहीं है। रामबाण इलाज समझते हो ना आप, भाई किसी चीज़ का एक ऐसी दवाई जिससे उस चीज़ का एकदम बढ़िया से इलाज हो जाए, एक डोज के अंदर आपका वो रोग खत्म हो जाए जड़ से। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं मैजिक बुलेट, सिल्वर बुलेट भी बोलते हैं, पैनिशिया भी आपने सुना होगा, एलेक्सिर भी सुना होगा, क्योरॉल भी सुना होगा। सभी के सभी एक ऐसी इफेक्टिव मेडिसिन या दवाई के सिनोनिम्स हैं। देखिए मैजिक बुलेट के लिए या रामबाण के लिए एक दूसरा वर्ड भी है नॉस्ट्रम, लेकिन इसका मीनिंग थोड़ा सा डिफरेंट है। नॉस्ट्रम एक ऐसी पेनिशिया है दैट इज फेक, ठीक है, दैट इज फेक लिखने की बजाय मैं यहीं लिख देता हूं अ फेक और मिसलीडिंग पेनिशिया। वो कई बार झोला छाप बाबा आपको मिलते हैं ना, ये दवाई खा लो ब्लड प्रेशर सही हो जाएगा, कैंसर भी ठीक कर देते हैं, तो वो आपको नॉस्ट्रम दे रहे होते हैं, एक फेक या मिसलीडिंग पेनिशिया या रामबाण जो है दवाई दे रहे होते हैं। तो नॉस्ट्रम नेगेटिव वे में यूज होने वाला वर्ड है, गलत पागल बनाने वाली दवाइयों के लिए, और ये सारी ठीक है ना अच्छी साफ सुथरी काम में आने वाली दवाओं के लिए। बढ़े आगे, चलो आज के क्विज में मैंने पूछा हुआ nostrum, magic bullet, silver bullet. कह रहे जी Ufuk Akcigit from the University of Chicago sheds light on this issue. कह रहे जी ये भाई साहब जो हैं इकोनॉमिस्ट जो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से बिलोंग करते हैं, प्रोफेसर हैं वहाँ, वो भी लाइट शेड करते हैं, प्रकाश डालते हैं इसी मुद्दे पे। तो यानी एक गोरा जो है भारत के बाहर का एक अंग्रेज भी जो है वो भी इस बारे में बात कर रहा है। और वो क्या कह रहे हैं, कह रहा है जी revealing that a similar increase in the US has not yielded the productivity improvements one might expect. तो इन्होंने ये लाइट डाली है रिवील करते हुए, इस चीज़ को खुलासा करते हुए कि इसी प्रकार का जो एक इंक्रीज था यानी इजाफा था अमेरिका में आर एन डी में, उसने यील्ड नहीं किया है, पैदा नहीं किया है या ला करके नहीं दिया है वैसी प्रोडक्टिविटी की इंप्रूवमेंट्स को जैसी किसी आदमी को एक्सपेक्ट होंगी, वन माइट एक्सपेक्ट। तो इनका यही कहना है जी यूफुक का कि खाली आर एन डी में अंधाधुंध पैसा लगाने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि अमेरिका में भी बहुत कंपनियों ने लगाया था लेकिन वैसा अमेरिका को फ़ायदा हुआ नहीं है ना, किसी खास स्पेसिफिक पीरियड की बात कर रहा होगा ऑफ कोर्स। चलिए यूफुक एकिगिट की वो है sheds, sheds light, shed light on करना, किसी चीज़ पे रोशनी डालना, प्रकाश डालना। सिमिलर आर एन डी इंक्रीज, इसकी वो है हैज़ नॉट यील्डेड। यहाँ पे आर एन डी अंडरस्टूड है, आर एन डी के अंदर ही इंक्रीज की बात हो रही है ना, इजाफे की बात हो रही है, तो सिमिलर आर एन डी इंक्रीज की वो है हैज़ नॉट यील्डेड। यील्ड करना यानी पैदावार करना, ला करके देना मुनाफे के तौर पे, ब्याज के तौर पे।
चलिए कह रहे जी despite R and D spending climbing from 2.2% of GDP in 1980s to 3.5% today, productivity growth has nosedived. कह रहे जी बावजूद डिस्पाइट R and D spending के क्लाइम करने के या ऊपर चढ़ने के 2.2% जीडीपी के 1980 के दशक में, वहाँ से लेकर के 3.5% पे आज। कह रहे बावजूद आर एन डी का इतना तेज़ी से ग्रो करने के अमेरिका में, कह रहे प्रोडक्टिविटी में जो ग्रोथ है, उत्पादन की क्षमता में जो वृद्धि है, वो नोज डाइव कर गई है, बहुत तेज़ी से नीचे आके गिरी है। आर एन डी तो बढ़ रही है लेकिन प्रोडक्टिविटी उस रेशो में बढ़ नहीं रही, नोज डाइव कर रही है। नोज डाइव करना यानी नाक के सीध में गोता लगाना, नीचे की तरफ आना। कह रहा है जी except for a brief uptick in two thousands, छोड़ करके एक छोटे से अपटिक को, छोटे से इजाफे को या उछाल को जो आया था प्रोडक्टिविटी में सन 2000 के दशक में। तो ये है अमेरिका की हालत, अंधाधुन आर एन डी में पैसा लगाया, उतना बेनिफिट इसको नहीं मिला। चलिए डिस्पाइट का मतलब होता है बावजूद, इस पे ग्रामर कॉन्सेप्ट है, परसों की क्लास में आया था, आज फिर करवाऊंगा डिटेल में। कुछ बच्चों ने लिखा था सर परसों की क्लास में और डिटेल में चाहिए हमें, तो आज की क्लास में भी कर लेते हैं, ठीक है। चलो ग्रोथ की वर्ब है हैज़ नोज डाइव्ड। नोज डाइव करना यानी नाक की सीध में गोता लगाना, नीचे की तरफ आना, है ना, प्लमेट कर जाना, डिक्रीज कर जाना। इसका उल्टा होता है जी ऊपर की तरफ उड़ना, आकाश में बढ़ना या किसी चीज़ के अंदर इजाफा होना, इंक्रीज होना, सर्ज होना, अपटिक आना। तो ये अपटिक जो है नोज डाइव का बिल्कुल उल्टा है। कह रहे जी more researchers yet less productivity, a glaring irony. Researchers तो ज़्यादा हो गए हैं अमेरिका में, लेकिन प्रोडक्टिविटी बहुत कम है। ये एक ग्लेयर करने वाली, चमकने वाली, साफ साफ दिखने वाली आयरनी है, सटायर है, पैराडॉक्स है। आयरनी याद है ना, उपहास आपको। तो रिसर्चर बढ़ेंगे तो प्रोडक्टिविटी भी बढ़नी चाहिए, लेकिन कम हो रही है, तो ये अपने आप में एक पैराडॉक्स या सरकाजम आयरनी है। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ पे बढ़ने से पहले इस कॉन्सेप्ट को देख लेते हैं। आर्टिकल बहुत बड़ा नहीं है, देखो दो ही पैराग्राफ्स हैं छोटे छोटे। कॉन्सेप्ट मैंने परसों भी करवाया था आपको, जिन बच्चों ने नहीं किया डिटेल में देख लो। हालांकि या बावजूद के लिए इंग्लिश में वर्ड है डिस्पाइट, जो कि है एक प्रेपोजिशन, और हालांकि या बावजूद के लिए इंग्लिश में ये तीन कंजंक्शंस हैं, ऑल दो, दो और इवन दो। आपको ये डिसाइड करना है कि कब किसका इस्तेमाल हो। इन तीनों में से तो किसी का भी इस्तेमाल हो जाए, ये तो एक दूसरे के जैसी ही हैं, बस इनकी फॉर्म बदली हुई है। जब कुछ लिख करके बताना हो तो ऑल दो लिख दो, बोल करके बताना हो तो दो लिख दो, और जब बहुत इंटेंसिटी के साथ में हालांकि बोलना हो तब आप इवन दो लिख दो। ये तो तीनों एक ही बात है, लेकिन कब ये तीनों लगेंगे कंजंक्शन फॉर्म में और कब डिस्पाइट लगेगा प्रेपोजिशन फॉर्म में, आपको ये खुद से चूज करना है।
Although he earn well, he earns well, he prefers to live a frugal life. Despite he earns well, he prefers to live a frugal life. हालांकि वो अर्न बहुत अच्छा करता है, लेकिन वो प्रेफर करता है फ्रूगल लाइफ को जीना, एक किफ़ायती जीवन को जीना। हालांकि यहाँ भी हालांकि, यहाँ भी हालांकि, यहाँ पे ऑल्दो से, यहाँ पे डिस्पाइट से। अब ध्यान से देखना कहाँ पे कौन सा वाला सही है। देखिए ऑल्दो एक कंजंक्शन है, ये तीनों कंजंक्शंस हैं, इनके बाद में एक सब्जेक्ट वर्ब का पेयर आना चाहिए और बिल्कुल आ भी रहा है। अगर आप ध्यान से देखो तो ही सब्जेक्ट है और अर्न्स इसकी वर्ब है, है कि नहीं? लेकिन डिस्पाइट नाम की प्रेपोजिशन के बाद में ये ही और उसकी वर्ब नहीं आ सकते, क्योंकि प्रेपोजिशन को चाहिए एक अपना ऑब्जेक्ट। अगर ये डिस्पाइट को अपना ऑब्जेक्ट बना लेगी, ही बना, ही को अपना ऑब्जेक्ट बना लेगा डिस्पाइट, तो फिर अर्न जो है इसकी वर्ब नहीं बन सकती। English में एक नाउन अगर किसी का ऑब्जेक्ट बन जाए, किसी का चेला बन जाए, गुलाम बन जाए, तो फिर दूसरी वर्ब का वो मालिक नहीं बन सकता। तो डिस्पाइट जो है प्रेपोजिशन अपने बाद में इस ही को वर्ब लेने को अलाउ नहीं करेगी। तो क्या करें जी, दूसरे केस में डिस्पाइट गलत है। सही कैसे करें? सही किया तो हुआ है फर्स्ट केस में, डिस्पाइट को काट के ऑल दो लिख दो, बस यही तो आपको सीखना है। सब्जेक्ट वर्ब आया हुआ है तो डिस्पाइट की जगह ऑल्दो का इस्तेमाल करना, बावजूद हालांकि वाला मीनिंग निकल आएगा। और सब्जेक्ट वर्ब अगर नहीं आया हुआ, सिर्फ एक नाउन है, तो फिर डिस्पाइट का इस्तेमाल होगा। एक और तरीका है दूसरे वाले सेंटेंस को सही करने का, वो मैं आपको सिखा देता हूं। आप ऐसा भी लिख सकते हैं, डिस्पाइट द फैक्ट दैट. इस केस में क्या होगा, डिस्पाइट प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा फैक्ट नाम का नाउन, और फिर दैट कंजंक्शन के बाद में नया सब्जेक्ट ही और उसकी वर्ब अर्न्स। तो अगर आप फॉर्मूला की लैंग्वेज में समझना चाहें तो despite, despite the fact that works as a conjunction and it is quite equal to और सिमिलर टू ऑल्दो या इवन दो। ठीक है, दो ऑल्दो या इवन दो, जो भी आप लगाना चाहें। क्लियर है मामला? तो इस तरीके से आप डिस्पाइट को एक कंजंक्शन में बदल सकते हैं या फिर उसको हटा के एक प्योर कंजंक्शन जो है ऑल्दो इवन दो यूज कर सकते हैं। चलिए, despite the weather was cold on that day she went out without a jacket. बावजूद वेदर कोल्ड था उस दिन, वो फिर भी एक बिना जैकेट के चली गई, निकल निकल गई बिना जो है जैकेट के। गलत बात है डिस्पाइट का इस्तेमाल यहाँ पे, वेदर सब्जेक्ट है, वॉज इसकी वर्ब है। या तो यहाँ लिखो डिस्पाइट द फैक्ट दैट, ऐसा लिख दो तब ये सेंटेंस सही हो जाएगा, या फिर इस पूरे को निकाल के आप लिख दो ऑल्दो Although the weather was cold. Despite she was running a temperature she went out without a jacket. बावजूद इस चीज़ के कि वो रन कर रही थी एक टेम्परेचर को। रन अ टेम्परेचर करना मतलब बुखार में होना। अगर आपको बुखार है तो इंग्लिश में क्या बोलोगे? I am sick. सिक का मतलब तो आप बीमार हो, बिना बुखार के बीमार हो सकते हो। टेम्परेचर के लिए क्या बोलोगे? I have a temperature? नहीं, I am running a temperature. तो क्यों, बावजूद वो बुखार में है ना, बुखार से परेशान थी, फिर भी वो बिना जैकेट के चली गई। अगेन she की वो आ रही है वॉज, डिस्पाइट का इस्तेमाल नहीं होगा, या तो लगाओ ऑल दो या फिर लिखाओ, लिखो डिस्पाइट द फैक्ट दैट। चलो लास्ट में आपको दे रहा हूँ क्लास वर्क। इस सेंटेंस को कोशिश करके सही करना है, देखो कैसे सही होगा ये। कमेंट्स में डालना आपका होमवर्क है। कोशिश करोगे तो फिर भी सीख लोगे, जिसने कोशिश ही नहीं की, बस देख लिया इसको वेब सीरीज बना के, मुझे नहीं लगता ज़्यादा सीख पाएगा, है ना। चलो ज़रूर से कमेंट्स में डालना। आगे बढ़ते हैं, इस कॉन्सेप्ट को आपने आज क्विज में भी देखेंगे लास्ट में। कह रहे जी the crux of the issue lies in resource allocation. इस पूरे मामले का जो क्रक्स है, जो इसका सार है, एसेंस है, वो रिसोर्स एलोकेशन में लाइज करता है। संसाधनों को आप कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं इस चीज़ में छिपा है। Small firms it turns out are the real innovation hotbeds. छोटी कंपनियां जो हैं, स्मॉल फर्म्स जो हैं, ऐसा निकल कर के आता है इट टर्न्स आउट कि वो हैं, दे आर, और क्या है वो, इनोवेशन के रियल हॉटबेड। देखिए हॉटबेड यानी किसी चीज़ का हब या सेंटर, जहाँ से कोई चीज़ निकली है, जहाँ से कोई चीज़ पैदा हो रही है। तो छोटी कंपनियों से ही इनोवेशन निकल रही है, वही हॉटबेड है इनोवेशन का या नवीनीकरण का, है ना, किसी नई खोज का। While large corporation often, often prioritize maintaining their market dominance, जबकि जो बड़ी कंपनियां हैं जिनके पास पैसा खूब है, वो अक्सर प्रायोरिटाइज करते हैं इस चीज़ को कि वो मेंटेन करें, कैसे करें अपनी बाजार में दबदबे को। और किस चीज़ के ऊपर करते हैं prioritise? They prioritize it over fostering new ideas. वो प्रायोरिटाइज करते हैं इस चीज़ को नए आइडियाज़ को फोस्टर करने से ऊपर। फोस्टर करना यानी पालना पोसना, नर्चर करना, पैदा करना, नए आइडियाज़ आप समझते हैं। तो बड़ी कंपनियां कुछ नया ईजाद करने की कोशिश नहीं करती हैं, वो ये करती हैं जो हमने सीख लिया, जो बना लिया और जो बाजार में अपना कब्जा जमा लिया, अब उस कब्जे को कैसे बनाए रखें, है ना। जैसा मैंने आपको एग्जांपल दिया था जियो का, जियो टेलीकॉम का। चलिए स्मॉल फर्म्स की वर्ब है एक सेकेंड है, पेन ले लूँ। स्मॉल फर्म्स की वर्ब है आर, इट की वर्ब है टर्न्स आउट, ऐसा निकल करके आता है small firms are the real जो है रियल इनोवेशन हॉटबेड्स। इनोवेशन आप समझते ही हैं, हॉटबेड यानी किसी चीज़ का सेंटर या हब, जहाँ पे वो चीज़ जो है पूरे तरीके से फोकस्ड है। कॉरपोरेशंस की वर्ब है प्रायोरिटाइज, फोस्टर करना, किसी चीज़ को प्रमोट करना। कह रहा है study from Italy shows that as companies grow they hire more politicians. एक स्टडी जो आई, स्टडी कहाँ से आई भाई? इटली से आई। कह रहा है ये जो स्टडी जो है इटली से, वो ऐसा शो करती है, हमें दिखाती है। अच्छा क्या दिखाती है भाई? वो ये शो करती है कि कंपनियां जैसे जैसे ग्रो करती हैं वो और ज़्यादा पॉलिटिशियंस को हायर करने लगती हैं, नेताओं से साठगांठ करने लगती हैं। हायर करना यानी भाई पॉलिटिशियन कोई धर्म सेवा का काम करने तो आएगा नहीं, आप उसको एक सैलरी दोगे, बड़ी मोटी तगड़ी तनख्वाह दोगे, चाहे चोरी छुपे चाहे सबके सामने, तभी आप उसको हायर करोगे और अपने साथ में मिला पाओगे। तो वो और ज़्यादा नेताओं से जुड़ने लगती हैं। And innovation takes a back seat. और इनोवेशन जो है या खोज करना नहीं या डिस्कवरी करना, ये काम एक बैक सीट ले लेता है, ये पिछली सवारी बन जाता है। बैक सीट में है तो आप इंपॉर्टेंट नहीं है, आप फ्रंट सीट में हैं तो आप ड्राइवर हैं, है ना, आप ड्राइवर के साथ में बैठे हैं, आप ही गाड़ी को चला रहे हैं, चलवा रहे हैं। तो इनोवेशन जो है पीछे की सीट पे आ जाता है, यानी कम इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्टडी की वो है शोज, स्ट्रक्चर बहुत सिंपल है इसलिए बार बार रिपीट नहीं कर रहा हूँ मैं, ठीक है। कंपनीज की वो है ग्रो, दे की वो है हायर, दे आया है कंपनीज के लिए। Innovation takes a back seat, take a back seat मैंने आपको समझा दिया। बैक सीट के ऊपर एक बहुत बढ़िया ईडियम बनती है, बैक सीट ड्राइवर। कितने स्टूडेंट्स को याद है भाई? बड़ी इंपॉर्टेंट ईडियम है और कहानी वानी के साथ अच्छे से बताई हुई है आपको। बैक सीट जो ड्राइवर है, a person who gives unwanted advice, ठीक है। आप बैठे तो बैक सीट में हो, लेकिन आप पीछे से बैठ बैठ करके ड्राइवर के कान खा गए हो, यहाँ से मोड़ ले, यहाँ रोक ले, यहाँ तेज तेज कर, यहाँ धीमे कर। तो पीछे बैठ करके ड्राइवर के कान खा कर खा रहे हो, उसको बिना बात की एडवाइस दे रहे हो, वो उसने पूछा भी नहीं आपसे। ऐसा आदमी, ऐसा चिढ़ाऊ आदमी कहलाता है बैक सीट ड्राइवर। कह रहे जी in the US the proportion of inventors working for large companies jump from 48% in 2000 to 58% in 2015। America में भी बात करें तो जो प्रोपोर्शन है, जो हिस्सा है, और किसका, उन इन्वेंटर्स का जो लार्ज कंपनीज के लिए काम करते हैं, उन रिसर्चर्स का, वो जंप कर गया 48% जो 2000 में था, वहाँ से 58% 2015 में। तो दुनिया में जितने भी रिसर्चर हैं अमेरिका में जो काम कर रहे हैं, सन 2000 में उनमें से 48% बड़ी कंपनियों में काम करते थे, 52% छोटी कंपनियों में, वो 48 बढ़ के 58 हो गया 15 सालों में।
कह रहे जी often relegating talented researchers to underwhelming roles, और कह रहे ये काम होता है अक्सर रेलीगेट करते हुए, डिमोट या डाउनग्रेड करते हुए टैलेंटेड रिसर्चर्स को ऐसे रोल्स या भूमिकाओं तक जो अंडरवेलमिंग है, जो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन, मज़ा, होप, एक्साइटमेंट मिले, ऐसा कोई काम उनसे नहीं करवाया जा रहा। बस आपको हमने रख लिया है नौकरी में, सैलरी अच्छी देंगे, काम ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बस हमारे साथ रहो और ये देखो सारा दिन कि कंपटीशन की दुकान कैसे बंद होगी, है ना। कुछ नया मत ईजाद करो आप, इन सब चीज़ों में अपना टाइम वेस्ट मत करो। ये करवाया जाता है बड़े इन्वेंटर्स से। चलिए प्रोपोर्शन की वो है जम्प्ड, इन्वेंटर और कोई नहीं है, एक रिसर्चर है जो अपना दिमाग लगा करके कुछ नया ईजाद करना जानता हो, है ना, एक साइंटिस्ट है। रेलीगेट करना, किसी चीज़ को डाउनग्रेड करना, अंडरवेलमिंग यानी जिसमें एक्साइटमेंट की और होप की, आशा की चीज़ों की कमी हो, जो डिसअपॉइंटिंग हो और बहुत ज़्यादा डल हो। चलिए लास्ट पैराग्राफ कह रहा है जी for India this means the government should encourage competition rather than coddle the corporate giants. कह रहे जी भारत के लिए इस चीज़ का मीनिंग ये है कि सरकार को, गवर्नमेंट को एनकरेज करना चाहिए, बढ़ावा देना चाहिए कंपटीशन को, यानी बाजार में प्रतियोगिताओं को। और किसके बजाय? कह रहे जी बजाय यानी रादर देन कॉडल करने के, सर पे चढ़ाने के, पैम्पर करने के कॉरपोरेट जाइंट्स को, बड़े-बड़े कॉरपोरेट घरानों को। तो इनको सर पे मत चढ़ाओ, किसी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को, किसी टाटा को, किसी बिरला को, है ना। ये तो हो गए बड़े, इन्होंने जो कमाना था वो कमा दिया, टैक्स दे रहे हैं, बढ़िया कर रहे हैं ये। इनको सर पे चढ़ाने की बजाय आप बाजार में छोटी कंपनियों को बढ़ावा दो, कंपटीशन बढ़ा, कंपटीशन फैले, बढ़े और नया कुछ ईजाद होने के समीकरण बन पाए, है ना। This means, this, this is what it means for India. This की वर्ब है मीन्स, गवर्नमेंट की वर्ब है शुड एनकरेज, ठीक है। कॉडल का मतलब होता है, मैंने आपको बताया, किसी को एकदम क्या बोलते हैं, माँ बाप जो सर पे चढ़ा लेते हैं ना, लाडला बना लेते हैं किसी को, इंडल्ज करना, पैम्पर करना। तो ये जो गवर्नमेंट है इसकी दो वर्ब्स हैं, should encourage rather than coddle. Rather than का मतलब होता है बजाय, ये कंजंक्शन का काम कर रहा है इस केस में, और रादर देन अपने बाद में वर्ब की बेस फॉर्म लेता है, जैसे इस केस में कॉडल लिखा हुआ है, समझ पा रहे हो। अगर ये शुड एनकरेज ना लिखा होता तो फिर यहाँ बेस फॉर्म की ज़रूरत ना होती, फिर आप वर्ब के आईएनजी फॉर्म भी लगा सकते थे। उस केस में रादर देन की जगह आप इंस्टेड ऑफ का इस्तेमाल करते। इंस्टेड ऑफ भी बजाय वाला मीनिंग देता है, लेकिन वर्ब की आईएनजी फॉर्म देता है। तो पहले वाली वर्ब को देख करके आप चेक करेंगे कौन सा आपको प्रेपोजिशन या कंजंक्शन यूज़ करना है। यहाँ पे वर्ब की बेस फॉर्म आ रही है तो आगे भी बेस फॉर्म आएगी और रादर देन का इस्तेमाल किया जाएगा।
कह रहा है जी supporting small in innovative firms can yield the disruptive technologies needed for genuine productivity gains. कह रहा है सपोर्ट करने का जो काम है, और किसको भाई, छोटी छोटी कंपनियों को, एम एस एम ईज को, स्मॉल इनोवेटिव फर्म्स को, ये काम यील्ड करेगा, पैदावार करके देगा, ला करके देगा डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज़ को, ऐसी टेक्नोलॉजी है, ऐसी तकनीक को जो डिसरप्शन ले आए बाजार में, हाहाकार मचा दें। अचानक से चैट जीपीटी आया तो हाहाकार मच गया ना, नौकरियां खत्म हो गई बहुत सारी। तो ये एक डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी है। तो इसी तरीके से छोटी कंपनियों को बढ़ावा दो, ऐसे ही डिसरप्टिव टेक्नोलॉजियाँ वो यील्ड करेंगी, ला के देंगी, और ये वो टेक्नोलॉजी हैं जो नीडेड हैं सही में या जेन्युइन तरीके से प्रोडक्टिविटी के गेन्स के लिए। सपोर्टिंग की वर्ब है कैन यील्ड। कह रहा है after all a few corporate champions may provide a short term boost, but letting them monopolize the scene could backfire spectacularly in the long run. कह रहा जी सब बातों की बात यह है, आफ्टर ऑल जो थोड़े बहुत कॉरपोरेट चैंपियंस हैं, जो टाटाज, बिरलाज और अंबानीज हैं, अडानीज हैं, कह रहे ये प्रोवाइड कर सकते हैं शॉर्ट टर्म में बूस्ट को। आप इनको थोड़ा बढ़ावा दो, ये टैक्स अच्छा कलेक्ट करके देंगे, देश की इकॉनमी बढ़ेगी शॉर्ट टर्म में। कह रहा है लेकिन इन लोगों को अगर आपने लेट कर दिया, इजाज़त दे दी कि ये मोनोपोलाइज कर लें, मोनोपोली बना लें, एकाधिकार बना लें पूरे सीन में, जिस भी इंडस्ट्री में जहाँ भी ये काम कर रहे हैं, तो ये काम जो है ये बैकफायर करेगा, आप ही के ऊपर उल्टा वार करेगा। बैकफायर करना उल्टा वार होना है ना, रिवर्स इफेक्ट होना। बहुत ही शानदार तरीके से स्पेक्टेकुलर मैनर में लॉन्ग रन के अंदर, लंबे वक्त में, ठीक है ना। तो मान लीजिए अगर कंपनी है, उसको खूब आपने बढ़ावा दिया, प्राइवेट कंपनी थी, उसने मोनोपोली बना ली, है ना, बाद में उस सारी कंपनियां खत्म हो गई, फिर उस कंपनी ने बोला अब मैं मेरे हिसाब से मेरा प्रोडक्ट बेचूंगा, सौ रुपये की चीज़ हज़ार में बेचूंगा, सात सौ में बेचूंगा, लेना है तो लो, नहीं तो मत लो। तो यही होता है कॉर्पोरेट हाउसेस को जब आप सर पे चढ़ा लेते हैं, ये आप पे बैकफायर करता है लंबे रन में। मीनिंग समझ में आ गया, इंटरेस्टिंग लगा आर्टिकल। कॉर्पोरेट चैंपियंस की वर्ब है मे प्रोवाइड, लेटिंग देम की वर्ब है कुड बैकफायर। बैकफायर करना, आपने फायर तो सामने किया था लेकिन गोली पीछे चल गई, बैकफायर हो गया, उल्टा इफेक्ट आ गया। स्पेक्टेकुलर यानी इन स्पेक्टेकुलर या शानदार मैनर में। मोनोपोलाइज करना, किसी चीज़ पे एकाधिकार जमाना, पूरा दबदबा दबदबा जमाना। लेट के बाद में वर्ब की बेस फॉर्म का इस्तेमाल किया जाएगा। लेट देम टू मोनोपोलाइज नहीं, let them monopolise. Let me go, let us play, let us dance, है ना। तो जब भी वर्ब लगाओ लेट के बाद में, प्ले, डांस, टू का इस्तेमाल कभी भी लेट के बाद में नहीं किया जाता। चलिए रैप अप करते हैं क्लास को। होपफुली इंटरेस्टिंग भी लगा होगा और सब सीखा भी होगा आपने नया नया, है ना। जल्दी से अपने क्विज पे आते हैं। फर्स्ट पैराजम्बल सेट है, एक बार इसको खुद से ट्राई देनी है, कोई ऑप्शंस नहीं है आपके पास। आराम से वीडियो को पॉज करो और चेक करो कैसे आप इसको अरेंज करेंगे।
फर्स्ट सेंटेंस है हाउएवर, हालांकि, productivity growth remains disappointing in the US. US में प्रोडक्टिविटी की ग्रोथ बड़ी डिसअपॉइंटिंग है despite high R and D funding, बावजूद हाई R and D funding के। तो ये हाउएवर वाला सेंटेंस तो आपका पहला सेंटेंस बन नहीं सकता। हाउएवर यानी हालांकि, तो पहले कोई बात बताओगे फिर ही हालांकि की बात होगी। तो ए से पहले कोई और सेंटेंस आएगा, A can not be the first sentence after arrangement. तो बी सी डी में से एक फर्स्ट सेंटेंस बनेगा, आप देख लो B C D. India's R and D investment represents a mere fraction of its GDP compare to global peers. Bharat की जो आर एंड डी इन्वेस्टमेंट है वो रिप्रेजेंट करती है एक छोटे से फ्रैक्शन या हिस्से को भारत की जीडीपी का, जब कंपेयर किया जाए ग्लोबल पीयर से भारत के जो समकक्ष हैं पूरी दुनिया में भारत जैसी कंट्रीज हैं, जब उनसे कंपेयर किया जाए। यहाँ पे कुछ भूमिका बांधी जा रही है आर एंड डी इन्वेस्टमेंट को लेकर के और भारत को लेकर के। बी जो है आपका पहला सेंटेंस बन सकता है। सी को देखते हैं। This trend indicates that large corporations often suppress innovation for market control. ये जो ट्रेंड है ये इंडिकेट करता है कि बड़ी कंपनियां अक्सर इनोवेशन को सप्रेस करती हैं, दबाती हैं नई खोजों को मार्केट कंट्रोल के लिए। अब ये ट्रेंड कौन सा ट्रेंड है? पहले ट्रेंड बताओगे फिर सी आएगा, तो सी भी आपका पहला सेंटेंस नहीं बन सकता, ए भी नहीं बन सकता, बी बनेगा। अब डी को भी देख लो, encouraging small enterprises could provide the disruptive technologies. Small enterprises को एनकरेज करना ये काम प्रोवाइड कर सकता है हाहाकार मचाने वाली टेक्नोलॉजीज़ को जो नेसेसरी हैं जेन्युइन एडवांसमेंट के लिए, सही में तरक्की के लिए। डी के अंदर जो है छोटी कंपनियों की बात की गई है, बड़ी कंपनियां छोटी कंपनियां जहां आएंगी इकट्ठी आ जाएंगी, है ना। डी को आप ए बी सी में से किसी से कनेक्ट कर देना। तो क्या बना जी, बी आपका पहला सेंटेंस बनेगा, और कोई बन ही नहीं रहा इसके अलावा। इसमें हाउएवर आ गया ए में, इसमें दिस ट्रेंड आ गया। अब ये ट्रेंड कौन सा है? ट्रेंड ये भारत की इन्वेस्टमेंट कम होना ट्रेंड है, या फिर अमेरिका में आर एंड डी होने के बावजूद कुछ नया प्रोडक्टिविटी ना आना, ये एक ट्रेंड है। कौन से ट्रेंड की बात हो रही है? देखो भारत के ट्रेंड की बात नहीं हो रही, ये ट्रेंड बता रहा है अमेरिका वाला। भाई खूब आर एंड डी फंडिंग हुई, उसके बावजूद ग्रोथ बहुत कम है प्रोडक्टिविटी के अंदर। मतलब बड़ी कंपनियां इनोवेशन को सप्रेस कर रही हैं, आर एंड डी फंडिंग करने के बावजूद कुछ नया खोजने की, ईजाद करने की कोशिश नहीं कर रही हैं। समझ पा रहे हो? ये जो ए है ना, इसके बाद सी आएगा, इतना आप समझ लो। ये ट्रेंड जो है ये अमेरिका के बड़ी कंपनियों में ग्रोथ ना होने की बात करता है आर एंड डी फंडिंग होने के बावजूद। और ये हालांकि जो बात कर रहा है ये India से बिल्कुल उल्टी बात कर रहा है। ग्लोबल पीयर जो है India का यानी अमेरिका, उसमें कह रहा है भारत में तो नहीं है, हालांकि अमेरिका ने भी करके कुछ बड़ा निहाल नहीं किया, यूं कहना चाह रहा है भाई भारत में तो बहुत कम है, लेकिन भारत का जो पीयर है अमेरिका, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, हालांकि वहाँ पे ज़्यादा होने के बावजूद कुछ उसने करके नहीं दिखाया। तो ऐसे बनेगा आपका पूरा सेट बी।
भारत में क्या है? ए, हालांकि अमेरिका ने भी क्या निहाल किए हैं। सी, जो अमेरिका ने किया है उसका कारनामे का क्या ट्रेंड का क्या इंडिकेशन है कि बड़ी कंपनियां जो है कुछ करती नहीं है। और लास्ट में डी, भाई बड़ी कंपनियां कुछ नहीं करती हैं तो छोटी कंपनियों को आप इनकरेज करें ताकि इनोवेशन आ सके। तो लार्ज से आप स्मॉल एंटरप्राइजेस को सी और डी को कनेक्ट करेंगे। अगर इतना क्लियरली आप आंसर नहीं भी बना पाएँ तो आप इतना तो देख पाएंगे कि बी आपका फर्स्ट बनेगा, सी के बाद में डी आएगा और सी जो है ए से कनेक्टेड होगा, है ना। इतने से भी आपका चार ऑप्शंस में से सही ऑप्शन निकल आएगा। एकदम क्लियर कट ना भी बनता हो तो भी एक या दो हिंट्स मिलने पे आंसर बन जाता है। चलिए बढ़े आगे। ये पैराजम्बल वाला क्वेश्चन पूरा पाँच सात मिनट ले लेता है ना। क्या अल्टीमेट गोल है आरएनजी की, R N D की स्पेंडिंग को इंक्रीज करने का आर्टिकल के हिसाब से? क्यों स्पेंड जो है बढ़ाना चाहिए R N D पे? ट्राई दे लो एक बार खुद से सब बच्चे, करवा रहा हूं मैं सबके आंसर्स। देखो अल्टीमेट गोल यही है, अल्टीमेट गोल यही है कि प्रोडक्टिविटी में गेन आए, इकोनॉमिक ग्रोथ आए, तभी R N D को आपको स्पेंड करना है, है ना। इसीलिए आपको स्पेंड करना होता है। ना तो मोनोपोली करवानी है लार्ज कंपनियों की, ना भारत को लीडर बनाना है, बस हमें प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करना है। तो सेकंड का आंसर हो गया आपका बी, राइट। चलो थर्ड पे आ जाओ। आर्टिकल के हिसाब से कौन सी R N D presented है R N D spending को लेकर के अमेरिका में? क्या पैराडॉक्स आपको मिलेगा, विरोधाभास आपको मिलेगा? बहुत ईजी है। वहाँ पे खूब खर्चा हुआ R N D पे, लेकिन फिर भी कोई प्रोडक्टिविटी बूस्ट नहीं हुआ। Higher R and D has not led to expected productivity improvement. ये तो ईजी था ना। चलो नॉस्ट्रम का मीनिंग पूछा है, रिनॉन का उल्टा पूछा है, सिनोनिम नहीं उल्टा, फ्रूगल, नोटोरियस या इनफेमस। बैक सीट ड्राइवर कौन होता है, ईडियम आपको बताई थी। और रेलीगेट वर्ड का मीनिंग आपसे पूछा है, पार्सिमोनियस, डिमोट, पैम्पर या मीगर। क्लोज लास्ट में आपको मिलेगा एरर के क्वेश्चंस, दो क्वेश्चंस हैं, ठीक है। पहली एरर आपको मिल सकती है इस वर्ड की वजह से या इसके आसपास, और दूसरी आपको जरूर मिलेगी इस वर्ड की वजह से या इसके आसपास। आराम से ढूंढो, फर्स्ट कमेंट में आंसर्स डाल दिए गए हैं सभी क्वेश्चंस के, जाओ चेक करो फर्स्ट पॉइंट कमेंट को और वहाँ पे लिखना है ना, रीड मोर पे क्लिक करना, सारे आंसर्स आपको मिल जाएंगे। आउट ऑफ नाइन कितने मार्क्स मिले जरूर से बताना कमेंट सेक्शन में। कल की क्लास में मुलाकात लेंगे। आज का लेक्चर कैसा लगा जरूर से ये भी लिखना। जो बच्चों ने पूरी क्लास देखी है और जिनको इंटरेस्टिंग लगी है तो पीडी या पीडीआई लिख दिया करो, सर पूरा देखा पीडी और इंटरेस्टिंग भी लगा। ये आपका फीडबैक देने का तरीका है, कमेंट सेक्शन का इस्तेमाल करें। कल आपसे लेंगे मुलाकात कल की क्लास में। जिन बच्चों को कोर्सेज़ की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा क्लासेस की ज़रूरत है, you can take the benefits of the courses. Application को डाउनलोड करें Yet App को, आपको राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का, इनफैक्ट यूपीएससी का भी कोर्स मिल जाएगा। अफोर्डेबल कोर्सेज हैं, मेहनत करना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड करें, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा गया है, you can take the benefits. चलिए अंटिल then signing out.